सभा चुनाव 2024 की सभी पार्टियों ने तैयारियां पूरी कर ली हैं और सभी की तैयारियां अब नजर भी आने लगी हैं। लोकसभा से पहले कांग्रेस पार्टी राजस्थान में राज्यसभा की तीन सीटों को अपने पाले में करना चाहती है। इसके लिए जादूगर कहे जाने वाले पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत चुनावी बिसात बिछा भी चुके हैं। राजस्थान के रास्ते से सोनिया गांधी को राज्यसभा तक पहुंचाने में जादूगर गहलोत अपनी भूमिका निभा भी रहे हैं। वहीं सोनिया गांधी को राज्यसभा का जीत का गिफ्ट देकर खुश करना चाहते हैं, लेकिन इसी बीच चौंकाने वाली बात यह है कि rahul gandhi चाहते हैं कि अजय माकन को राज्यसभा का चुनाव लड़वाया जाए राजस्थान से। वहीं गहलोत नहीं चाहते कि अजय माकन को राजस्थान से मौका मिले। याद करिए वो 25 दिसंबर, माफ कीजिएगा 25 सितंबर 2022 की तस्वीर को, जब अजय माकन राजस्थान के प्रभारी रहते हुए दिल्ली दरबार से चिट्ठी लेकर आए थे और वो चिट्ठी गहलोत को पता थी कि उस चिट्ठी में क्या लिखा है और वो चिट्ठी गहलोत को नापसंद थी। वहीं गहलोत कई बार बोल चुके हैं कि मैं गांधी परिवार की मेहरबानी से तीन तीन बार मुख्यमंत्री बना हूं। वहीं सबसे खास बात, राजस्थान से सोनिया गांधी को राज्यसभा की सीट और चुनाव लड़वाना लगभग कांग्रेस पार्टी की ओर से तय हो गया है और इसी मुद्दे पर आज हम चर्चा भी करने वाले हैं। और इसी खबर पर हमारे साथ हमारे सहयोगी सुरेंद्र सोनी अधिक जानकारी के साथ जुड़ गए हैं लाइव। सुरेंद्र जी, आपसे समझना चाहेंगे सियासी समीकरण इसके क्या कहते हैं, क्योंकि जहां एक तरफ rahul gandhi अजय माकन को राज्यसभा से लड़वाना चाहते हैं चुनाव, वहीं दूसरी तरफ सोनिया गांधी के लिए अशोक गहलोत आगे आ गए हैं।
बिल्कुल प्रियंका, देखिए आपका सवाल बड़ा माकूल सा सवाल है और कहा जाता है कि नज़र का तीर नज़र में रहे तो अच्छा है और घर की बात घर में रहे तो अच्छा है। हालांकि राजस्थान की राजनीति में लगातार जादूगर कहे जाने वाले अशोक गहलोत, भले ही अशोक गहलोत की जादूगरी विधानसभा चुनाव में नहीं चली हो, लेकिन वो अभी भी हार पसंद नहीं करना चाहते और वो सोनिया गांधी को जो है वो जीत का गिफ्ट देकर के राजस्थान के रास्ते से राज्यसभा तक पहुंचाना चाहते हैं। उसके लिए उन्होंने जो भी गाहें बगाहें दाएं बाएं ऊपर नीचे जहां से भी उनको जो जादूगरी दिखानी है वो जादूगरी पूरी तरीके से उनकी जो तिलिस्मी जादूगरी है वो कहीं ना कहीं पूरी तरीके से नजर आ रही है। लेकिन यहाँ पे प्रियंका ऐसे कई अनसुलझे सवाल हैं। हालांकि देखिए कि गांधी परिवार में जब हमने कल चर्चा की थी कि अंतरकलह जो है वो नेशनल से लेकर के रीजनल तक है। देखिए सोनिया गांधी चाहती है कि राजस्थान से राज्यसभा पहुंचे, तो वहीं दूसरी तरफ rahul gandhi चाहते हैं कि अजय माकन को राजस्थान के रास्ते से राज्यसभा पहुंचाया जाए। हालांकि अजय माकन भले ही हरियाणा से सीट हार चुके हैं और वर्तमान में वो कांग्रेस के एज ए कोषाध्यक्ष हैं, लेकिन फिर भी लगातार देखिए कि rahul gandhi के साथ भारत जोड़ो न्याय यात्रा के दौरान जो है वो अजय माकन लगातार उनके साथ बने हुए हैं। लेकिन यहाँ पर देखिए कुछ ऐसी तस्वीरें हैं प्रियंका जिसमें तस्वीरें साफ नहीं हो पाई थी कि 22 सितंबर 2022 को जब आला कमान से अजय माकन, जबकि राजस्थान के अंदर वो पार्टी के प्रभारी थे, राजस्थान प्रभारी थे, और आला कमान की तरफ से एक चिट्ठी आई थी और अजय माकन जो है वो डाकिया बनकर के आए थे। और जब डाकिया बनकर के राजस्थान में आए थे तो जो चिट्ठी थी उस चिट्ठी में जिस तरीके से जो लिखा हुआ था वो अशोक गहलोत को पता था। लेकिन मुझे यहाँ पर कुछ पंक्तियां याद आती है कि दिल के सारे गिले शिकवे रहने दीजिए, आप जहर देने आए हैं जहर दीजिए। देखिए ये जो बात है वो अजय अशोक गहलोत को पता थी कि अजय माकन क्यों आए हैं, किस लिए आए हैं। लेकिन यहाँ पर अशोक गहलोत ने अपनी जादूगरी दिखाते हुए यहाँ पर भी अशोक गहलोत और अजय माकन के बीच में काफी कुछ बहस हुई थी। इसी को लेकर के अजय माकन को जो है वो राजस्थान का प्रभारी भी हटाया गया था। वो इसलिए हटाया गया था प्रियंका क्योंकि अभी भी कांग्रेस की जो कमान है, रिमोट है, वो सोनिया गांधी के हाथ में है। भले प्रियंका rahul gandhi दोनों ही कितना ही दावे कर लें कि उनकी चलती है। हालांकि देखिए मानेसर कांड के अंदर हमेशा से प्रियंका गांधी ने जो है वो सचिन पायलट का साथ दिया, तो इधर से सोनिया गांधी ने जो है वो अशोक गहलोत का साथ दिया। लेकिन अशोक गहलोत 25 सितंबर को जो उन्होंने गलती की थी उस गलती को ना तो वो दोहराना चाहते हैं, बल्कि उस गलती में सुधार लाने के लिए सोनिया गांधी को राजस्थान के जरिए से वो राज्यसभा पहुंचाना चाहते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल सुरेंद्र जी, आपको रोकना चाहूंगी, आपसे एक और सवाल पूछना चाहेंगे कि क्या इसके सियासी समीकरण ये कहते हैं कि अशोक गहलोत सोनिया गांधी से दूर नहीं होना चाहते, जिसकी वजह से वो सोनिया गांधी को आगे कर रहे हैं?
और बिल्कुल देखिए प्रियंका, यहां पर यह कहा जा सकता है कि तेरी कोशिश है चरागों को बुझा दे मेरे, मेरी हसरत है तेरे घर में उजाला हो जाए। तो ये देखिए, ये कांग्रेस के अंदर जो लगातार उपापोह की स्थिति बनी हुई है, ये उपापोह की स्थिति कब तक शांत होगी कोई नहीं जानता। हालांकि राजस्थान की राजनीति में कहा जाता है कि जादूगर का जादू हाथों का कमाल है, करते हो तुम कैसे, सबका ये सवाल है। हालांकि अशोक गहलोत राजनीति के जादूगर भले ही हैं, देखिए वो इस वक्त भले पूरी तरीके से स्वस्थ नहीं है, फिर भी सोनिया गांधी के लिए वो एक टांग पर खड़े रहने के लिए तैयार है। यानी कि अशोक गहलोत कई बार कह चुके हैं कि मैं राज्यसभा का जो पद संभाला वो भी गांधी परिवार की बदौलत, तीन तीन बार राजस्थान का मुख्यमंत्री रहा वो भी गांधी परिवार की तरफ से। लेकिन गांधी परिवार इस वक्त जो है वो कांग्रेस के आसपास ही घूम रहा है। गैर कांग्रेस से अब तक राजस्थान या फिर राजस्थान के अलावा नेशनल कांग्रेस में एंट्री नहीं मार पाया है। अब आप देखिए धीरे धीरे कांग्रेस के वो तमाम दिग्गज नेता जो हैं वो कांग्रेस से दूर होते जा रहे हैं। आज ही अजीत चौहान जो है कांग्रेस छोड़ करके बीजेपी में शामिल हो चुके हैं। तो लेकिन, लेकिन सबसे बड़ा सवाल कि लोकसभा से पहले Congress जो है वो राज्यसभा की सीट जीत करके ये कॉन्फिडेंट होना चाहती है कि हम लोकसभा में कम से कम 25 में से 15 सीटें जीत जाएं और इस पर जो है वो बड़ी खिलाफत करने के लिए देखिए।
ठीक है, ठीक है, ठीक है सुरेंद्र जी, इस तमाम जानकारी के लिए, हमारे दर्शकों के साथ इस तमाम जानकारी को साझा करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।